में लिट करेंगी ऐरी में मरगी रेल की नीचे कट घीज़ा लगा यह आ लेरी बना ले बना ले बाई भाई कुछक करेंगे सब करके तेरे किलाव लीग करें अब एंजी आप बात कर ले ने फिर सबेरे से आप बेठे हो एक बार समझा दिया था इनके पिछे लगे हुए हो सबेरे से मेरे पिछे लगे हुए हो ने फोन को मत छेड़ो अरे इसनी दर सरम कर ले अटेरे मैत मिका है यह बनाव बंदी मैं भी मुला जिन की नहीं हो जरबाड़ी इसनी नहीं हो सब्सक्राइब कर दिया आप समझाओ तरुन ने आप सच्चे हो आप जाओ डियास पी ओफिस में जाओ उनको को कि रिक्वेस्ट करो कि मेरे से गलती हो गई है चलो वहीं पर यह भी कहा देंगे चलो सर्जी कोई बाद में जो हो गया सो हो गया छोड़ो सारा दिन मुझे मेंटली भी और मतलब टोर्चर करते रहे पहले बाद तो हमारे चोट-चोटे बच्चे हैं मारी नोकरी चली गई तो हमारा तो जिन्दगी रवेगी कि तरुन की वज़े से मेरी नोकरी गई है और गन भी मेरे पास यह है पूरे पानी पत में और चार बंदे मुला के मरवा भी सकूँ सीधी साधी धमकी उन्होंने हर चीज में फिर अपनी बीवी को जान के मेरे सामने थोड़ा सा टोर्चर किया तो गलती नहीं है फिर मार अगर तो खराब हो गया 20-20 लाग में भी पुलिस की नोकरी नहीं मिल दी और तो अथारी वज़े ते मारी नोकरी चल जाएगी मैं का सर हमें नहीं चाहिए आपके 303 हजार अगर आप पुलिस वाले हो हम भी अगर फड़ों पर काम करते हैं हम किसी से बीक मांग के नहीं खाते फिर भी ये धाई बज़े तक मेरे को टॉर्चर करते रहे धाई बज़े मैंने सर को फोन किया आशीश जी को मैं का सर ये बैठे हुए है मैं क्या कर सकती हूँ ये भी नहीं है पता नहीं ये फोन रखके कहा चले गया अब वो भी मैंटली इतने ड स्क्रीन पर आप सनोली रोड से तस्वीरे देख रहे हैं तस्वीरे तान्या फ्लावरिश्ट के है जाने की ये फूलो का काम करते हैं और गुजरबसर जो होता है इनका फूल बेच के रोता है तस्वीरे इसलिए आपको दिखा रहा हूँ ये कोई आड़िजमेंट नहीं एक पुलिस वाले का डर इस परिवार को इटता है कि ये ढंग से सो नहीं पाते कि समय उसका मोबाइल बच जाता है ये नहीं पता और सि 306 में आपको फशा देगी मामला आपको बताएंगे सारा क्या है इससे पहले आप लोगों से अपील है कि पुलिस वालों के खिलाफ एक और मामला फशा है इस वीडियो को जादा से जादा से जूर करें मामला फशने की बात ये कह रहा हूं कि जिले के कप्तान जो हैं बहु आपको पकड़ा है और रिश्वत लेते हुए जितने भी करमचारी हैं उनको भी सजादी है और यह एक और मामला है डायल 112 का डायल 112 में जो करमचारी लगे हैं उनके खिलाफ यह जो है मामला सामने आया है यह मामला क्या है पूरा बताएंगे आपको लेकिन उससे पहले फि नम्चारी ओपर रखते हैं और उसके बाद जिले के जो ibsp है वो भी पुलिस कर में उपर पूरा शिखंजा है उनका ब्रस्त जो पिलिस पुलिस के बड़े अधिकारियों के पास अपनी शिकायत देने जाता है तब उन्हें दमक्या दी जाती है और पूरे महाइक में उनका दबदवा भी है आप यह केस वापिछ ले लो नितापके खिलाव जो ऐसा करतेंगे तो यह शक्त हैं सोनु मेरे साथ बातचीत करते हैं पहले अंदर चलते हैं अंदर फिर से बता दूं कि इनकी पत्नी हैं वह भी मेरे साथ लाइव रहेंगी क्योंकि कल से उनको भी धंक्या जो है मिलिया कि यह केस जो है वापिस देलो तो आपके खिलाब जो है हम लोग कारवाई करें लेंगे और आपका जो है नाम उसमें लिख लेंगे तो बातचीत करने की कोशिश करते हैं तो सोनु मेरे साथ है पहले तो यह बताएं कि सारा यह वाक्या क्या हुआ था आपके साथ नमस्कार जी मेरा नाम तरण कुमार सोनु है और मेरा फ्लावर डेकुरेशन का काम है दोकुमेंट्स जेब में नहीं है और मेरे मुबाइल में सारे दोकुमेंट्स हैं वह बहुत करवाई तो उन्होंने फोन पर उनको बोला जी इनका तो चलान काट दिया गया है और बार-बार कहने के बाद पून काट के नीचे रख दिया और मुझसे बोले बातों से कुछ उनकी होगा कागस दिखाने बडेंगे मैं रगाण क्यों क्रवाता आपकी 53 काट पहले जें चलो चलान काट हो गया है जाइए अब तो उस तेम मैं भी जल्दी में था और मैं अपना चला गया उन्होंने मुझे कोई पर्ची नहीं थी कुछ समय के बाद जब अशीज जी से बात हुई अशीज जी ने बोला सोनो जी कितने का चलान खाटा था मैं गया इसा तीन सो बेगा और अमादे ट्रैफिक म में दर्ज क रहे मैंने की कंभी जाके में दर्ज करा दी और वहां से जब उन्होंने मुझे बुलाया गया सारी कंभी ट्रैफिक को दे दिया गया दो से Caleb त्रे ने मुंझा अगर यह बात जब पैसे नहीं लिया कुछ ऐसा है तो हकिकत बताना मैं अर्दागा ना करना तीन सोर पे ही दी हैं और तीन सो इक हैं मैं तीन जार भी कह सकता था कुछ भी कह सकता था लेकिन जो जैज लिए उन्हों जैज लिए लेकिन मुझे डर सिरफ इतना है कि उन्होंने मेरे को जब चलान के बारे मताया कि कभी कल को मेरा तीन सो पांच जार जार का कोई चलान ना मुझे जिस चीज का डर था तो उसके बाद उन्होंने रविंदर जी को पलाया उनसे भी पूछिच की और बाहर आकर रविंदर जी ने में से पूछा कि सोनु जी क्या तीन सौर पर लेने वाला मैं था मैं तो आप बताईए आप थे नहीं थे माल ले जी मैं हूं मैं का माल ल जो बधर करेंगे तो तो बोले जी डिएस्पी साफ तो चलो बात में ब latest कर लेंगे आपको 301 की बात तीन सो ले लीजिये थी पान सो ले ले लेजी है मैं का जृतार मैं बुजनस करता हूं दुंस करता हूं दुगान सारा कुछ हुआ तो परसो मेरे को जब उन्हों ने दिया तो इनको बुलाया होगा कि आप एक बार ड्यूटी हाजीर हो यह यह यहां पर आके अपना ब्यान दीजिए तो लेकिन वहां जाने के बजाए कल सुबह तकरीबन साड़े आठ बजे अठ बजे मेरी दुकान पर आग वापिस लेने से वहां से पूछा जाएगा कि किस टोर्चर में किस पैसे के दबाओं में या किस प्रेशर में आपने वापिस लिया तो मैंने का जिए आप एक काम कीजिए कोई बात नी गलती सबसे होती है आप अपने जाईए डियाश्पी साब कर लीजिए अगर ऐसा माफ कर देंगे जब आप कह रहें इतने अच्छे इंसान हैं तो आपको माफ कर देंगे और फिर मुझको बलाया जाएगा मैं भी आपके साथ हूं बोल दूंगा जी चीक है कि बंदा कुलिटी अपनी मांग रहा है तो उसको माफ कर दीजिए और नहीं होगा तो वो जाने जाने कहता नहीं मैं नहीं जाओंगा मेरेको तो जाते ही वह नोकरी के लिए नहीं सब्सक्राइब करदेंगे और मेरे हात में तो उसका नोटिस दे देगे आप पहले जाके आप पोचो और अशीस जीं से बी इनो फोन किया आप हम आओ वहीं मिलते हैं तो यह जी जी को मिल तो हम आपके घर ढूंडते हुआ आ जाते हैं बाकी बात इनकी मिसेश करते हैं मामला सोनों ने बताई दिया कि सनोली रोड पे खड़े थे ये लोग और तीन सो रुपे चलान के नाम पर ले लिए तो तीन सो रुपे लेने के बाद इन्होंने कंप्लेंट दी कंप्लेंट के अब सारी जो बात है बात करते हैं कि मिसेश को थ्रेट किया गया जिस चेर पर यह बैठा हुआ है इस चेर पर यह बैठे थे और कल से जो उसके रवींद्र कुमार जो हवलदार बता रहे हैं को डायल एक सो बारे में उसकी जूटी थी और उसकी धनमपत्री यहां बैठी थ लगाकर गहे हैं पताने का अंगयाcko फिर महने वैंने का फोन-कार्ड दिया फिर दूबारहक फून-टृan कि कि Sierra मगंए मट मुझे पता ही नहीं है कहां गया तो मैं आपको क्य से बताओं तो फिर मैंने का उनको ये ना लगए कि जूट बोल रहे हैं तो फोन मैं साथ लेके आई वो फिर भी फोन करते रहें उनको ये लग रहा था कि इन्होंने जान करके ये बात कही है लेकिन मैं यहां कर बैठी मेरे को कहने लगे जी मैडम जी क्ये 300 रुपे के पिछे आपने बवाल कर द और मानलो वो कहे देते हैं कि मैंने को तो याद ही नहीं है कौन सा हवलदार था या मैं कंप्रमाइस करता हूं मैंने का आप कल को कहे दो कि हमारी तो पुलिस वालों को फसाने के चक्कर में मानहानी का आप दावा कर दो या का ओ यही जूटा है यह तो पता नहीं कितने कितनों से करता हूँद का फसेंगे तो यही मैंने का वो कैसे कर ले compromise आप सचे हो आप जाओ डियास्पलों अविस में जाओ उनको को के Do Request करो कि मेरे से गलती हो गई इन चलो महीं पर यह भी कह देंगे चलो सर जि कोई तो हमारा तो कुछ रहेगा ही नहीं और फिर यूँ न सोची हो खुनस तो सारी जिंदगी रवेगी कि तरुन की वज़े से मेरी नोकरी गई है और गन भी मेरे पास यह है पूरे पाणी पत में और चार बंदे बुला के मरवा भी सकूँ सीधी साधी धंकी उन्होंने हर पीर अपनी बीवी को जान के मेरे सामने थोड़ा सा टोड़्चर किया तो इब तो मैं इसते भी बगादूँगा ना मैं आट्टा लियांड जोगा ना मैं चावल लियांड जोगा बच्चों तका हते पाल लूँगा यूभी अपने घर जावेगी, मारा तो घर बरबाद हो गया, मैंने का सर ऐसे क्यों कह रहे हो, इसमें उन बेचारी की क्या गलती है, नहीं गलती नहीं है, फिर मारा घर तो खराब हो गया, मैंने का घर क्या खराब हो गया, इतनी सी बात के पिछे कोई घर नहीं खराब होता, नहीं आपको 300 किया ना दे इसते 300 रपे दे 3000 दे 30,000 दे 3,000 दे 20-20,000 में भी पुलिस की नोकरी नी मिल दी और तो अथारी वज़ेते मारी नोकरी चल जाएगी मैंने का सर हमें नहीं चाहिए आपके 300-300 अगर आप पुलिस वाले हो हम भी अगर फड़े पे काम करते हैं हम किसी से भीक मांग के नहीं खाते हैं मैंने का फिर और मारने की बात कर रहे हो ना आप मार सकते हैं ना कोई और मार सकता मारने वाला उपर वाला है और कोई नहीं मार सकता उनको बाकी ये धमक्या देने के जूर्च नहीं है फिर भी ये ढाई बजे तक मेरे को टोर्चर करते रहे ढाई बजे मैंने सर को फोन के आशीष जी को मैं गाँ सर ये बैठे हुए हैं मैं क्या कर सकती हूँ ये भी नहीं है पता नहीं ये फोन रख ये काहा चले गया अब वो भी mentally इतने disturbed थे मुझे तो ये भी डर था कि पता नहीं घर से कहां चले गई है मुझे तो मैंने बल्कि उनको भी आशीश जी को भी यही बात कही मैं कहीं वो ही न कुछ करने चले गए और मेरा तो दिमाग खराब हो रहा है बल्कि उन्होंने मेरे को कहा कि आपना 112 पे फोन कर दो मैंने सर को request करी मैंने का चलो कोई बात नहीं सर जो बात हो गई सो हो गई आप एक बार कह दो तो ये कर लेंगे सर कहने लगे नहीं आप अगर वापिस लिया तो सारी बात तरुन के उपर आएगी कि यह जूठा है चलो हमने फिर फिर भी वो बैठ रहे मैंने पानी हमने तो कल का चार बज़े का पानी भी नहीं पिया मैंने चोटों को का मैंने का जा बेटे पानी ला चाय ला कोल्टिंग ला सब कुछ इनको खिलाया फिलाया दोनों मिया बीबी को मैंने का आप बुखे क्यों रहते हो इतनी कोई बड़ी बात थोड़ी ना हो गई है लेकिन ये साड़े साथ बज़े तक मुझे ऐसे mentally भी torture करते करते हैं साड़े साथ बज़े फिर मैंने हाख के इनको सर को फोन किया ची मैं अधर इसी अपस्ट होएगी गांम है अमें हमारे तो बाप्पू भी मारेगा और गांम हम किस्तर बढ़ेंगे हम तो जाते ही नहीं जब तक यूं वापिस नहीं लेता है मैंने ये जब बात सुनी की उसको बार-बार कह रहे हैं कि इनके घर जाके तो फिर मैंने सर को फोन किया, आशीश जी को, मैंने का सर जी मैं क्या करूँ, मैं तो बहुत परशान होगी, सुबे से शाम तक, अब मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रही, तो वो सर कहने लगे, अभी तक गए नहीं वो, मैंने का नहीं, अभी तक नहीं गए है, तो सर चलो कोई बात नहीं मैं आ रहा हूँ इतने में मैंने साड़े साथ बजे फोन किया ये अपने कही राइट पे होंगे तो वो साथ पोने आठ बजे साथ पिंतारीस पे यहीं आ गए सर उन्होंने आते ही पुछा क्या बात तुम गए नहीं हम तो यहां फूल ले ना आये थे उ फिर उसकी बीवी मुझे कहने लगी आपने विडियो बनाएं उनको बलाया था मैंने का मैजम मैंने कोई बात किया यही कहा है कि सुबह से यहां बैठे मैं क्या करूँ मैं तो बहुत परिशान होगी उसुबह से तो फिर उनको कहते है सर को भी सर ने वीडियो भी बनाई उनको कहते है चल इब कर लेगा तो मैं स्टाम पेपर पे लिख के देती हूँ तरुन का नाम और आशीश तेरा नाम कि मैं उस पर लि पिस आया दो तीन बारा आया फिर इन्होंने एक सो बारा पी फोन किया सर ने एक सो बारा वाली राइड आई उन्होंने भी इनको फोन करके बुलाए वो कहते है कि आप तो तम जो मर्जी कर लो मैं वापस जाने इब तो मैं देख लूँगा जो भी होगा यहां बैठे पिर हमने परिशानों के जब उनकी बीवी ने ये बात कही ना कि मैं मर जाओं मैं मर जाओंगी इनका नाम लेकर तो तब सर ने मेरे को कहा कि अपनी प्रोटक्शन के लिए आप कंप्लेंट करो फिर हम 11-12 सेक्टर वाले पे गए और मेरे नाम से महां कंप्लेंट हुई है मैंने ही सारी किया कि कल को कोई भी माइटर होता है ये खुद को कुछ कर ले या ह हमें कुछ हो जा है तो हमें तो सिक्योर्टी चाहिए हमें तो खत्रा है इनसे पुलिस वाले तो किसी के साथ भी मिलके कुछ भी कर सकते हैं और अगले ने मेरे को का चार बंदे बुलवा के मैं इसको मरवा भी सकता हूं तब भी क्या कर लोगे गन मेरे पास है अब बताओ ह हम किसके पास गुवार लगाएंगे इस चीज की कि हमें कहां से सिक्योटी मिलेगी पुलिस वालों से दुनिया डरती है मैंने बात बात में दस बार उनको का मैं पुलिस वालों की यारी भी बेकार और दुश्मनी भी बेकार ये भी मैंने उनको का मैं तो बलकि कोई भी आम ल फ्रश्करमियों के खिलाव डिपार्टमेंट कारवाई करें। में फोन पर कहा रहे हो कि चलान कट गया मतलब आम जंता तो दोनों तुरफ से फसी 300 रुपे भी दे दिये चलान भी आ जाएगा 3-4 दिन वा वो तो डरेंगी कि भी अब चलान भी आ गया और आप काटो तो पूरा चलान काटो ना क्यों करते हो ऐसे काम मैंने उनको बात बात म हराम के कमाई कभी नहीं पचती तो फेरवो कहते हैं जी मेरे से तो गलती तो होगी मेरे से अब क्या करें इसका होगा तो कमप्रमाईज आज करलो चैकल करलो मैं करको अब मेरे को क्यों टorچर कर रहे हो जो जिसने उनने करनाओ वही करेंगे न मुझे तो पता ही निया जिस मेरे को जूर्ट पड़ी उन्हें रात को भी मोखे पहुचे अगर वो नहां आते तो हो सकता है कि वह पता नहीं कितना तक हमारे दिमाखी टर्स से डालते रहते या कुछ भी प्रशान करते रहते लेकिन अशे जी रात को साथ दस ग्यारा बई तक चानली बग ठाड़े में त पूछ पूछ ना चाते हैं क्या करना चाते लेकिन हमने ना उनसे कोई बात किये ना उनका फ़ोन उठाया दुबारा से यह उस जिले की बात है जहां के कप्तान इतने इमानदार हैं और इन बरश्ट पुलिस करमियों के खिलाफ हमेशा कारवाई के मूड में रहते हैं यह उस जिले की बात है जहाँ ठाणों में पुलिस के जो कप्तान जाने के एस पी हैं खुद छाठ छाठ कर इंचार्जों को लगाते हैं यह उस जिले की बात है जहाँ पर मुख्यमंत्री इमानदार जो हर्याना के ग्रहमंत्री अनिलविज है यह उस जिले की बात है जहां पर पुलिस कर्मी इमानदारी का ढोल पीटती है हवलदार की तनका मेरे को नहीं पता पचास जार पलस होगी उसके बाद भी पैसे की इतनी भूग कि तीन सो रुपे लेन उसके बावजूद भी इनको डंडे का कोई डर नहीं है जब नोकरी पे बात आई तो तब इनके पास आकर धंक्या देने लगे अब मैं उन महानुभाव की यानि के और रविंद्र कुमार की आपको वीडियो दिखाने जा रहा हूं जब ये रात को इनके पास आए और कैसे इनको धंकारे हैं, उनकी पतनी की फोटो तो नहीं दिखा सकता लेकिन उनका चेहरा प्लर करके उनकी बात चित भी सुनवाते हैं, रात को कैसे वो धंकी दे के जाती है, कि हम लोग मर जाएंगे और इनका नाम लिख लेंगे और ऐसी ऐसे बाते जो उन्होंने कई हैं इस महनुबाव की वीडियो भी देखिए और उसके बाद हम असीश कुमार के पास लिए चलेंगे क्योंकि असीश कुमार इस रोड के उपर रहते हैं और इनके पास फोन नमबर था तो इन्होंने इनसे जब बातचित की बड़ी बात की 300 रुपे लेने के बावजूद भी चलान का डर इनके उपर था तब इन्होंने बात आशीश के सामने रखी और मोक्य पर भी आशीश से बात करवाई ताकि बात्चीत जोगा कलीर हो शके हैं लेकिन रिविंद्र कुमार ने 300 रुपे भी ले लिए और इनसे द यह वीडियो देखें उसके बाद आशीश को बार के पास आपको लिए चलते हैं इनको क्यों परेशान कर रहे हो सुबैसे हैं जब पैसे लेते थे दायल 112 पे हैं हैलो पहले इतन खाइद नहीं हो रही बुश में भी नहीं बरता तुमारा आप सबेरे से मेरे को भी प्रेशान कर रहे हो पौन कर करके अपनी मिशिज गो ले के आये हो इनको अब इनको वारी चल पड़ी तो तुम मेरे को भी प्रेशान कर रहे हो रहे हalter किसने कख्या ब alliedThe Nast पुर्दिन से फोन पे बुराल बचा रख क्या है भाई, ओल्दा रवींदर एड़को स्टेवल बोलो है भाई, इतना सरना ठीकना है, रखीक है, इसी को बलतीना करी है अरी, इसा कोई मैक मेवाला ना है, ना लिया अरी, सुने, यहाँ मैं लिए कर जूंगी, यहाँ मैमर गीरेल की नीच चे कट घी ज्यकां लगुच होगया यहाँ मैं लिए बढ़े, बढ़े बाई-चू बढ़े मेरी बाई-चू कि इनको यहां बेठा रखिया डायल 112 पर करो क्या है सोनु जी मतों बीज पर मना किया नहीं जा रहे क्या करें मैं आगा शीची से बात करो मान दें अब एंजी आई नहीं बता हूँ बात कर ले नहीं फिर सोबेरे से आप बेठे हो एक बार समझा दिया था इनके पिछे लगे हुए हो सुबेरे से मेरे पिछे लगे हुए हो नहीं फोन को मत खेड़ो परेशान कर रहा इनको बार बार रहे हैं रेविंदर है वे वीडियो आपने देख ली दमपत्ति की आपने बात सुनी दमक्या दी जाती है और कोंस्टेबल रैंक का करमचारी पुलिस के भेश में कैसा उसने खेल खेला 300 पे रिश्वत ली पुलिस कप्तान इमानदार है और नीचे वाली उनकी सैना है वो समय समय पर आप वाईसों पानीपत पर देखते भी रहते हैं अशीर कुमार मेरे साथ हैं उनसे बाचित करने कोशिश करते हैं अशीर जी ये मामला क्या था आपके वाच कैसे जान करी बोदी है शर नमस्कार उस दिन पहले जैसे मैंने चला था ब्यान बहीं जाम मुक्त और करपसन मुक्त ट्रैफिक पानीपत का ब्यान चला था उसकी वज़े से लोग मुझे जानने लगे और मेरे पे बरोशा करने ल पर में और इम्लस्था अड़ा काई बाल से उन्हों ने बात करवाया तो अभी चलान पर हम दिया है फिर मैंने सोच यह तंड को आपक कोई चलान में और उसके बाद इसका मैंने तरुन है जो यह फूल वाला है इनको बता दिया भी यह तो आपके साथ गलत किया गया है आपका कोई चलान नहीं होया आपसे यह रिश्वत लेगी 300 रुपे तो इन्हों ने एस्पी साब क्यों इसकी सिकायत की है किसाब ने डियूस्पी साब के पास जांच बिठा दी और मामले की जांच के दोराने इन से पूझताच की डियूस्पी साब ने और इसको भी अवलदार को भी बुलाए था कल और मेरे पास भी अपनी पतनी से फोन करवाता रहाया वही केस उठवाजो के गलती हो गई केस उठवाजो और हम सारा दिन जैसे डूटी करते रहे वहाँ उफिस में भी गए इसमें क्योंकि इसने अपराध ऐसा किया गया है जो इसके ऐसे गलती है इसके खिलाब पहले भी बरस्टाचार के कुछ आरोप हैं और ये जो जैसे कह रहे हैं कि मेरे पास एक गन है मैं मरवाद हूँगा को सरकारी गन है या इसको गन कहीं से मिली हुई नहीं आज मैंने सुबह पुलिस लाइन में जो पुलिस वाले मेरे को ये बता रहे थे भई इसके खिलाब पहले भी केस दरज वादा करफ संकाई बरस्टाचार का भी और ये सरकारी असला रखता है और इसने कहीं बार किसी को अड़ाया भी है करके अड़ाया भी है और इनको भी कल स्याम को इनका फोन आता सेड़े साथ बजे अगभाई ऐसे ऐसे करके हैं हमें दम क्या देर है फिर दायल 112 पर हमने कोल किया उनका वीडियो भी बनाया उसके बाद हुए यहां से बागे और थाणा में शिकायत भी की है ठाणा में इनकी शिकायत भी की है और अब यह भी ड्रे हुए है लेकिन जब तक इनका कोई आसवासन नहीं मिल जाता हमें तब तक ही लगातार घर्ष्ट करेंगे और इनकी सुरक्षय भी करेंगे इनकी सुरक्षा भी करेंगे आशीश कुमार हमारे साथ थे पुलिस कर्मी जब अपनी पे आता है तो क्या क्या करता है ऐसा ही जो इनको रोब दिखाने की बात की गई जब यह नहीं माने तो गन की बात की कि मेरे पास गन है मरबाद हूँगा लेकिन उनकी धरमबत नहीं है आ कारवाई करें ताकि एक मिशाल जो है पुलिस की पैदा हो सके वाइसो पानी पतले परदी पंचाल के साथ कुलवन से